Hello friends, welcome to my channel VJ investment. मैं जागृति आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मार्केट में हमें काफी फॉल देखने के लिए मिला है, तो क्या ये फॉल यहीं पर रुकेगा, यहाँ से रिकवरी आएगी या और डाउन साइड की लेवल्स जो है वो खुल गई है, ये हम डिटेल में बात करेंगे आज के इस वीडियो में। जैसे कि निफ्टी बाईस हज़ार पाँच सौ बीस के आसपास क्लोज हुआ है, तो ये अपने सपोर्ट के आसपास ही क्लोज हुआ है। तो अब आगे क्या, Nifty, bank Nifty, fin Nifty और इसके साथ ही कुछ स्टॉक्स भी है जिन्होंने एक अच्छे कैंडलस्टिक पैटर्न्स चार्ट्स पर बनाए हैं, वो भी मैं आपके साथ इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करूंगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, बिना वक्त गवाए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं निफ्टी की कि निफ्टी को अगर देखा जाए तो निफ्टी जहां पर क्लोज हुआ है, ये डे चार्ट मैं आपको दिखा रही हूँ निफ्टी का डे चार्ट पर, यहाँ पर ये हमें एक निगेटिव कैंडलस्टिक पैटर्न देखने के लिए मिल रहा है। थ्री इनसाइड आउट ये कैंडलस्टिक पैटर्न हमें देखने के लिए यहाँ पर मिल रहा है। और वैसे भी यहाँ पर हमें हेवी सेलिंग आज देखने के लिए मिली। अब ये सेलिंग किस वजह से आ रही है? एक तो यू एस में जो इन्फ्लेशन है वो बढ़ के आया है, प्लस अभी थोड़ी देर पहले जब मार्केट गिरना शुरू हुआ था उसके आसपास ही शायद इसराइल के वॉर की कुछ न्यूज चल रही है जो कि मार्केट के लिए अच्छी नहीं है, अनसर्टेनिटी है। इसके साथ ही कमोडिटीज जो गोल्ड है, सिल्वर है, क्रूड है, डॉलर है, ये सभी एक साथ बढ़ने लगे हैं जो कि इक्विटी मार्केट को काफी प्रेशर करते हैं। तो अब आगे क्या लेवल्स रहेंगी मार्केट की, या मंडे को मार्केट में हमें किस तरह से ट्रेड करना है मंडे ट्यूसडे के लिए। तो इस चार्ट को मैं कन्वर्ट कर लेती हूँ थर्टी मिनट्स पर और यहाँ पर हम लेवल्स डिस्कस कर लेते हैं। हमें सेलिंग तो देखने के लिए मिल ही रहा है मार्केट में। रेजिस्टेंस लेवल जो मार्केट के रहेंगे, जो पहला रेजिस्टेंस रहेगा वो बाईस हज़ार छह सौ बीस का रहेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा क्योंकि ये जो फॉल मार्केट में आया है इसका पचास परसेंट हम देखें तो इसका इस कैंडल का पचास परसेंट बाईस हज़ार छह सौ बीस हो रहा है। इसके बाद यहाँ पर इसका पिछला सपोर्ट दिख रहा है और यहाँ पर भी हमें जो है यहाँ पर ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस को लेते हुए दिख रहा है। इस एरिया में भी आपको दिखेगा कि यहाँ पर जो निफ्टी ने है एक बार रेजिस्टेंस लिया था। तो ये जो लेवल है बाईस हज़ार छह सौ बीस, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर मार्केट को, निफ्टी को स्पेशली यहाँ से ऊपर की तरफ निकलना है तो पहले इस लेवल को क्रॉस करके सस्टेन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। इस लेवल को क्रॉस करके ये सस्टेन कर जाता है तो हम ये समझ सकते हैं कि फिर से अप मूव जो है वो स्टार्ट होने लगा है, ऊपर की तरफ निफ्टी जो है अब आराम से जा सकता है। दूसरा, यहाँ से ऊपर निकलने के बाद एक हर्डल फेस कर सकता है, वो है बाईस हज़ार छह सौ नब्बे, ये लेवल है। यहाँ पर एक छोटा सा हर्डल हमें फेस करते हुए निफ्टी दिख सकता है, बट हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस ये है। यहाँ से हमें इसको अगर सस्टेन कर जाता है तो अच्छा खासा अपमूव देखने के लिए मिल सकता है। बात कर ले सपोर्ट की, तो सपोर्ट पर बाईस हज़ार चार सौ अस्सी ये सपोर्ट है जो कि बहुत ही पास है और हो सकता है कि मंडे गैप डाउन ओपनिंग में ही इस सपोर्ट को क्रॉस कर जाए। दूसरा सपोर्ट है बाईस हज़ार चार सौ thirty and twenty two thousand three sixty, ये सारे सपोर्ट के लेवल है। अब मंडे को मार्केट अगर गैप डाउन ओपन होता है तो किस लेवल के आसपास होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इन केस इस लेवल के नीचे अगर ओपन होता है इस लेवल के आसपास, तो हम एक फाइव मिनट की दो कैंडल्स हम वेट करेंगे कि फाइव मिनट की दो कैंडल बाइंग साइड में है या निगेटिव साइन ही दे रही है। अगर बाइंग साइड में है तो फिर से ये यहाँ पर रिटेस्ट करके फिर से नीचे की तरफ आने की कोशिश कर सकता है। और अगर डायरेक्ट हंड्रेड पॉइंट नीचे ही ओपन होता है, let's say twenty two thousand four twenty, four thirty इसके आसपास ही ओपन होता है, तो हो सकता है कि पैनिक में twenty two thousand three sixty तक भी मार्केट जो है वो आ जाए। ये इसका थर्ड सपोर्ट रहेगा। यहाँ पर इस एरिया में अगर आता है तो एक अच्छा खासा बाउंस हमें देखने के लिए मिल सकता है। ये हो गई निफ्टी की बात। आपने अगर पिछला मेरा short video Nifty bank Nifty के जो प्रेडिक्शंस होते हैं उसका वीडियो देखा होगा तो मैंने आपको कल ही बता दिया था कि निफ्टी बैंक निफ्टी जो है ये अपने टॉप पर चल रहे हैं, तो हमें बहुत ही कॉशियसली ट्रेड करना चाहिए। अब बात करते हैं बैंक निफ्टी की। उससे पहले अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कर लीजिए। आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप अगर सीख कर ट्रेड करना चाहते हैं तो हमारे कोर्सेज भी अवेलेबल है, ऑफलाइन कोर्सेज, ऑनलाइन कोर्सेज। आप अगर पूना में रहते हैं तो हमारे ऑफलाइन कोर्सेज भी अवेलेबल है, अदरवाइज लाइव जूम बेस्ड हमारे ऑनलाइन कोर्सेज भी अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दी गई है, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। अदरवाइज आप डेली सपोर्ट चाहते हैं तो हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी भी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। चलिए बिना वक्त गवाए बैंक निफ्टी की तरफ बढ़ते हैं। बैंक निफ्टी का अगर हम डे चार्ट देख रहे हैं तो ये तीनों कैंडल मिलाकर भी एक निगेटिव पैटर्न बन रहा है और ये सिंगल कैंडल भी एक निगेटिव पैटर्न बना रहा है। इन्वर्टेड हैमर ये पैटर्न बन रहा है जो कि एक सेलिंग हमें इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट में एक सेलिंग आ सकती है। तो इसके साथ ही मैं आपको और भी चार्ट्स जो है इसके लेवल्स तो मैं आपको बता ही रही हूँ, बट इसके साथ मैं आपको और भी चार्ट्स जो है वो बताने की कोशिश कर रही हूँ कि यहाँ पर आप अगर इंडिगो देखते हैं तो इंडिगो पर डार्क क्लाउड कवर ये पैटर्न आपको देखने के लिए मिल रहा है जो कि सेलिंग इंडिकेट कर रहा है। मारुति जिसमें हमने आज काफी अच्छा खासा ट्रेड किया था, जिसका वीडियो भी हमने शेयर किया है कि इसके पीछे का क्या लॉजिक था, चार्ट पर हमने क्या देखकर ट्रेड किया था, तो इसमें हमें काफी अच्छा सेल साइड एक पोजीशन देखने के लिए मिल रहा है। ये भी निगेटिव पैटर्न ही इंडिकेट कर रहा है। और अगर हम H D F C bank को देखें तो H D F C bank भी एक निगेटिव पैटर्न ही बना रहा है। तो यहाँ पर मैं ये कहने की कोशिश कर रही हूँ कि ये सारे चार्ट जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, और भी बहुत सारे चार्ट्स हैं जो कि कई सारे चार्ट पर shooting star, dark cloud cover, जो कि कई सारे चार्ट्स पर निगेटिव पैटर्न्स बने हैं। तो इतने सारे स्टॉक्स पर अगर निगेटिव पैटर्न बन रहे हैं तो आप कहोगे कि मार्केट फॉल में है तो निगेटिव पैटर्न तो बनेगी ही, बट क्या होता है, निफ्टी बैंक निफ्टी तो नीचे आते हैं लेकिन स्टॉक्स जो है वो अभी तक सस्टेन कर रहे थे, लेकिन अब हमें स्टॉक्स में भी सेलिंग देखने के लिए मिल रही है। तो कहीं ऐसा ना हो कि ये हमें इंडिकेट कर रहा है और हम हेवी सेलिंग में ट्रैप हो जाए। इसलिए मैं आपको जो है इन्फॉर्म करने की कोशिश कर रही हूँ कि हमें चारों तरफ से सेलिंग देखने के लिए मिल रही है, तो आप एवरी डीप पे बाय के लिए जाएंगे तो हो सकता है कि आप ट्रैप हो जाए। तो हमें एवरी डीप बाय के लिए अभी फिलहाल के लिए ये स्ट्रेटेजी हमें रोक देनी है। मार्केट हमारा ओवरऑल पॉजिटिव ट्रेंड में ही है, लेकिन फिलहाल के लिए एक एक दो हफ्ते के लिए हम बाय ऑन डिप्स ये स्ट्रेटेजी अब नहीं करेंगे। तो यहाँ पर फिर से मैं आपको बैंक निफ्टी के लेवल्स बता दूं कि बैंक निफ्टी हमें क्या बताने की कोशिश कर रहा है। इस चार्ट को मैं कन्वर्ट कर लेती हूँ। बैंक निफ्टी ने जो क्लोजिंग दी है अड़तालीस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस, ये हमें क्लोजिंग बैंक निफ्टी में देखने के लिए मिली है। जैसे कि मैंने कहा कि हो सकता है कि मंडे हाई चांसेस है कि गैप डाउन ही ओपन हो, तो गैप डाउन अगर ओपन होता है, सपोज अड़तालीस हज़ार एक सौ अड़सठ के आसपास कहीं ओपन होता है या इन बिटवीन यहाँ पर या यहाँ पर कहीं ओपन होता है, तो बैंक निफ्टी अभी भी स्ट्रेंथ दिखा रहा है और रिजल्ट सेशंस भी चल रहे हैं। आज टी सी एस का रिजल्ट आया है, उसका क्या इम्पैक्ट होगा निफ्टी पर ये हमें मंडे को पता चलेगा। I T की कंपनीज के जो रिजल्ट्स आते हैं उसका इम्पैक्ट निफ्टी पर होता है और बैंकिंग सेक्टर के जो रिजल्ट आते हैं उसका बैंक निफ्टी पर होता है। तो बैंक निफ्टी पर इतना असर नहीं होगा, अगर I T के रिजल्ट्स अच्छे आते हैं तो बैंकिंग थोड़ा प्रेशर में आ सकता है, अदरवाइज अभी भी बैंक निफ्टी हमें पॉजिटिव साइंस ही दे रहा है। हम एक आध दिन की बात छोड़ देते हैं कि एक आध दिन हमें यह निगेटिव साइन दे रहा है, थोड़ा सा करेक्ट हो रहा है, क्योंकि वन साइड तो कोई भी मार्केट ऊपर नहीं जा सकता। ठीक है, तो अड़तालीस हज़ार एक सौ अड़सठ ये एक सपोर्ट है, उसके बाद सैंतालीस हज़ार सात सौ साठ ये दूसरा सपोर्ट है। अगर बैंक निफ्टी हमें सपोर्ट के आसपास मिल जाता है तो मैं यहाँ पर एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी अभी भी बैंक निफ्टी में कर सकती हूँ। मैं डेफिनेटली अगर सपोर्ट पर आता है बैंक निफ्टी तो मैं बाइंग के लिए ही जाऊंगी बैंक निफ्टी में। अदरवाइज बाकी सेंटिमेंट्स क्या कह रहे हैं, मार्केट क्या कह रहा है, ये सपोर्ट इजीली ब्रेक कर जाता है, सपोर्ट के नीचे ही सस्टेन करने लगता है, तो मैं सेलिंग साइड भी बैंक निफ्टी में प्रेफर्ड करूंगी। ये डिपेंड करेगा कि मार्केट मंडे को ओपन होने के बाद क्या रिएक्ट कर रहा है, तब तक मार्केट में क्या क्या न्यूज आई है। तो ये सपोर्ट लेवल को मैं ध्यान में रखूंगी forty seven thousand six, forty seven thousand seven sixty, forty eight thousand one sixty eight. और अगर रेजिस्टेंस की बात करें, ऊपर निकलने की कोशिश कर रहा है बैंक निफ्टी तो हर्डल कहाँ फेस करेगा, forty eight thousand seven ninety eight and forty nine thousand forty, ये रेजिस्टेंस एरियाज रहेंगे। तो ये जो लेवल दिख रही है आपको, दो लेवल्स ऊपर के और दो लेवल्स नीचे के, इस रेंज में हो सकता है बैंक निफ्टी फंसे। अगर कोई बैड न्यूज नहीं आ रही है, बहुत हैवी फॉल नहीं आ रहा है, तो ये जो लेवल आपको दिख रही है इस लेवल में बैंक निफ्टी अटक के रह सकता है जब तक बैंकिंग के रिजल्ट्स स्टार्ट नहीं हो जाते। तो ये नेक्स्ट वीक के लिए रहेगा। जैसे कि मैंने आपको कहा कि मंडे ट्यूसडे थोड़ा सेलिंग प्रेशर हमें मार्केट में देखने के लिए मिल सकता है। उसके बाद जैसे जैसे मार्केट अपने आप को संभालने की कोशिश करेगा तो हमें चार्ट्स पर पता चलेगा, और जैसे हमें चार्ट्स पर पता चलेगा फिर हम हमारी स्ट्रेटेजी उस हिसाब से चेंज कर सकते हैं। अभी तक के लिए इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताएं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि और वीडियोस बनाने के लिए मुझे मोटिवेशन मिलती रहे।